आप सब को सबी देश वाच्छों के तरब से अनेक अनेक शुब कामना आए अप प्रभु राम जी के आशिरवाद आपको निरंतर मिलते रहे हैं अप जनता जनादन के आशिरवाद भी आपके साथ है लेकिन आप गती और बढ़ानी होगी और अधिक दक्ष्टा के साथ इस काम को हमें आगे बढ़ाना है यह प्रभु राम जी के कुर्पा है कि इतने कम समय में हम यहां तक पहुँचे हैं आगे भी उसी गती से हमें आगे बढ़ना है और गती तेज भी करना है मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत शुक्वामना है शियावर राम चंद्र की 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 शियावर राम राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की शियाव और वो अंतिम सांसे गिन रहे थे जटायू यह देखिए यह दिवे तस्वीरे यह भी कही जाएंगी क्योंकि यह जो जिलिमिक है पुष्पु बर्षा खुद अपने हातों से कर रहे है श्रम जीवियों पर यहाँ पर उसी सायोग को सलाम करते हैं पुष्पु बर्षा कर रहे हैं अपने हातों से टोकरी में फूलों को बढ़साते हुए श्रंग जीवियों पर उससे पहले उन्होंने संबोदित किया वहाँ पर मौजू श्रंग जीवियों को जिन्होंने राम मंदिर के निर्मार में अहँ बोमी का निवायं का कहा न था कि अभी आ यहां पर आप और चैवंसमीं आने वाली पीड़ी ना श्रंग करीं तरमाम श्रम जीवियों को अपने हाथों से पुष्प वर्षा करते हुए और ये अदम्य योगदान कहा जा सकता है जो श्रम जीवियों की तरफ से दिया गया है पिछले चार सालों में चुकि पहले ही कोट की तरफ से वडिक तो आ गया था कि राम मंदे बनेगा राध्धनमुवी पर लेकिन कैसे बनेगा ये अपने आप में रिकॉर्ड है चुकि चार साल बहुत कम वक्त का जा सकता है पिशालकाई दिव्य मंदिर बनाने में दिन रात की महनत लगी है सरकार की पूरी मशीनि έχει साथ में थी लेकिन आप यह लेक्टेकी श्रम जीवि जो दिन रात वहान पर काम कर रहे थे अपने हातों से इन्हीं हातों से पूरा यह मंदर का निर्मान किया है और इसी सहयोग को इसी काम को सलाम कर रहे हैं प्तधान मंद्टी नरेन मोधी, कुबेर का तीला वो पुँचे, शिव मंदर में दर्शन किये, शिव के दर्शन करने के बाद श्रम जीवियों से उन्होंने मुलाकात की, बातकीत की और उनके सहयोग को सराहा साथी कहा कि ये काम अभी रुकना नहीं चाहिए अभी और काम को आगे बढ़ाना है और देखे वहाँ पर बीच में खुद पहुचे हुए हैं श्रम जीवियों के और पुरसी पर विराजमान है तमाम श्रम जीवी उनके बीच में पहुचे हैं प्रधान मंत्री और अपने हातों से पुष्ट वर्षा कर रहे हैं और यह तरीका है प्रधान मंत्री का चैरा देखे कितना खुशी से खिल उटा है यह एक सुकून एक संतुस्टियों के चैरे पर नजर आ रहे हैं और वो यह उन्होंने तरीका अपनाया है किस तरह से धन्यवाद दिया जाए शुक्रिया किया जाए श्रम जीवियों का जिन्न अखिरकार खत्म हुआ और शुब गड़ी आई और शुब गड़ी में राम लला की प्रांपे दिस्टावी देखे कितना भव नजारा है कितना खुपसूरती राम मंदिर बना है और यह राम मंदिर जो बना है उसका श्रे जो है श्रम जीवियों को देते हुए बिधान मंत इसे राज करने मार करना है जो भविश में आने वाली जो पीडी है वो इनकारे को याद रखे तो एक यहाँ पर एतिहासिके पल है एक अध्याए पूरा हुआ है एक अध्याए शुरू हुआ है कहादा सकता है और अब देखे जो तमाब वहाँ पर वीवी आईपी मौदू थी वो भी एक एकर अंदर जाकर दर्शन कर रहे हैं कल से आम जन के लिए दर्शन खुल पाएंगे दो तस्वीर आपके साबने हैं और ये एतिहासिक पल है एतिहासिक छड़ है हर भारत वासी के लिए हर रामभक्त क्या सपना आज पूरा हुआ है गौरवन विद करने वाल होसला अवजाई भी की थी और ये भव्य डिव्य राममंदिर जो आप देख पा रहे हैं जिसका सपना हर रामभक्त में देखा था वो पूरा हुआ है उस राममंदिर के निर्मार के लिए जो एक बड़ा सयोग रहा है योगदान रहा है ये इन श्रम जीवियों का है और श पूरों को उन ट्रम जीवियों पर बढ़साती पर प्रधानमंति रनेंद मोदी चहरे पर प्यारी सी मुस्कान भी है आगे बढ़कर उन लोगों के बीच में जा रहे हैं और यहीं यह उनका आखरी कारक्रम होगा और यहां से वो फिर प्रस्थान करेंगे आयुद्धा में चुकि 4 घंटे का ही प्रधानमंति रनेंद मोदी का कारक्रम था यह दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं जब प्रधानमंति रनेंद मोदी अनुस्थान के कारक्रम में मौजूद रहे गर्ब ग्रह में उन्होंने पूरे जो वीती थी उसको आगे बढ़ाया और 11 दिन का जो अनुस्थान था वो को ला गया प्रधानमंति की तरह से शास्टाट दडवत प्रडाम प्रभु राम को किया प्रभु राम की मूर्ति भी आज सामने आई और लौकिक खूपसूरत लालिमा उनके चेहरे पर तेश प्रकाश सुर्वंश्टियों ने कहा जाता है तरह 51 इंच की बाल सुरुप की ए मूर्ति है राम नला की पांस साल की बाल सुरुप को इसमें दर्शाय गया है प्रकाश और तेश भी राम नला कैसे होंगे उस तमाम जो महा कावियों में उल्ले के किया गया है कुछ उसी तरह की छबी इस मूर्ति में देखने को मिलती है और हर राम बक्ति नला की इसमें देखने का देखने